How to publish Android app in Indus app store. तो गाइज आज का वीडियो में आपको बताऊंगा इंडस ऐप स्टोर में कैसे आप अपना एप्लीकेशन को पब्लिश करोगे। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को भी एक लाइक कर दो। तो चलिए अभी वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। इससे पहले एक वीडियो बनाया था इंडस ऐप स्टोर में कैसे अपना अकाउंट बनाओगे और अपना अकाउंट को कैसे वेरीफाई कराओगे। अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जरूर देख लीजिएगा। अकाउंट क्रिएट हो जाने के बाद लिस्ट न्यू ऐप के ऊपर आपको क्लिक कर देना होगा। नेक्स्ट अपना एप्लीकेशन को पब्लिश करने के लिए कुछ स्टेप आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पे टाइटल आता है, तो टाइटल टाइटल के अंदर हमारा एप्लीकेशन का नाम लिखना होगा। जैसे कि हमने एक ट्रांसलेटर एप्लीकेशन इसमें अपलोड करने वाले हैं तो उसी के हिसाब से यहाँ पे मैंने टाइटल लिख दिया है। नेक्स्ट ऐप आइकन, यहाँ पे चूज पिक्चर के ऊपर क्लिक करके एक आइकन इसके लिए हमने सेट कर लेते हैं। आइकन का जो रेशियो होता है वन इस टू वन, जैसे कि पाँच सौ बारह इंटू पाँच सौ बारह, नहीं तो ये दो सौ छप्पन इंटू दो सौ छप्पन, इसी के हिसाब से आपको रखना पड़ेगा। और यहाँ पे जो ऐप आइकन आप अपलोड करेंगे उसका जो साइज दो एम बी से कम होना चाहिए, ठीक है। Next app type, app type के अंदर हमारा एप्लीकेशन है या फिर गेम है वो बताना पड़ेगा। तो हमारा एप्लीकेशन है तो यहाँ पे ऐप सिलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट कैटेगरी, तो किस कैटेगरी का है हमारा एप्लीकेशन, तो गाइज हमारा ट्रांसलेटर एप्लीकेशन, उसी के हिसाब से हम यहाँ पे एजुकेशन सिलेक्ट कर लेते हैं। जो आप एप्लीकेशन अपलोड करोगे उसका कैटेगरी आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। नेक्स्ट ऑप्शन में आपको ये पूछा जा रहा है कि आपका एप्लीकेशन के अंदर जो कंटेंट है किस चीज़ का रिलेटेड है। जैसे कि गूगल प्ले कंसोल के अंदर आप नोटिस किए होंगे कि उसमें भी बताना पड़ता है कि आपका एप्लीकेशन बैंकिंग रिलेटेड है या फिर न्यूज ऐप है या फिर गवर्नमेंट टाइप का एप्लीकेशन है, मतलब किस चीज़ का रिलेटेड है। अगर आपका एप्लीकेशन के अंदर कंटेंट जो है इससे रिलेटेड है तो आपको उसके सामने सॉरी उसके पीछे आपको टिक मार्क लगाना होगा। अगर इनमें से कोई भी नहीं है तो आपको सबसे नीचे नॉन ऑफ दी एबव इसी ऑप्शन को सिलेक्ट कर देना होगा सिर्फ, ठीक है। Next age group, translator application को, ट्रांसलेटर एप्लीकेशन के लिए कौन सा एज ग्रुप चाहिए, तो गाइज हमने यहाँ पे फिफ्टीन सॉरी तेरह से पंद्रह कर लेते हैं और पंद्रह से सोलह और अठारह से एबव, ये तीनों सिलेक्ट कर लेते हैं और सेव एंड नेक्स्ट कर लेते हैं। यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद हमने जो प्रोसेस यहाँ पे किया है वो सारे सेव हो जाएगा और नेक्स्ट प्रोसीजर आ जाएगा। नेक्स्ट प्रोसीजर के अंदर हमको सबसे पहले शॉर्ट डिस्क्रिप्शन भरना होगा, जो कि मैंने पहले लिख रखा है, तो यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो गाइज देख सकते हो हमने एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन यहाँ पे दे दिया है। और guys next long description, long description अगर आपको सही से लिखना आता है तो गाइज यहाँ पे आप टाइप कर सकते हो, वरना मैं आपको एक मेथड बता देता हूँ। चैट जीपीटी के अंदर आप आ जाइए और यहाँ पे टाइप कर लीजिए प्रॉम्प्ट जो जिस रिलेटेड आपको डिस्क्रिप्शन चाहिए। तो हमने कुछ यहाँ पे प्रॉम्प्ट डाल दिया है और जैसे एंटर दबा देंगे तो गाइज हमारे एप्लीकेशन के हिसाब से यहाँ पे एक डिस्क्रिप्शन आ जाएगा। तो गाइज हमने यहाँ पे सिंपल सा कॉपी कर लेंगे और हमारे एप्लीकेशन का डिस्क्रिप्शन में हम भर देते हैं, पेस्ट कर देते हैं। यहाँ पे गाइज अगर आपको और भी डिस्क्रिप्शन चाहिए तो गाइज आप खुद टाइप कर सकते हो, वरना आप चैट जीपीटी का हेल्प लेके आप ज़्यादा से ज़्यादा डिस्क्रिप्शन यहाँ पे दे सकते हो। तो गाइज अच्छा अच्छा कीवर्ड इसमें डालो जैसे कि आपका एप्लीकेशन सर्चेबल में आए और अच्छा खासा डाउनलोड आ जाए। एप्लीकेशन का डिस्क्रिप्शन भरने के बाद नेक्स्ट आपको स्क्रीनशॉट अपलोड करना पड़ेगा। यहाँ पे एटलीस्ट आपको दो अपलोड करना होगा, मैक्सिमम यहाँ पे आठ अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। स्क्रीनशॉट का जो फॉर्मेट होगा J P E G, J P G and P N G का होना चाहिए और इसका जो साइज है 1920 इंटू एक हज़ार अस्सी पिक्सल का होना चाहिए, ठीक है। बाय the way हम यहाँ पे पांच स्क्रीनशॉट अपलोड कर चुके हैं और यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना होगा, ठीक है। अगर आपको और भी स्क्रीनशॉट चाहिए तो मैक्सिमम आपको, आपको यहाँ पे आठ अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर जैसे हमने क्लिक करेंगे तो गाइज हमारा ये सेटअप सारे सेव हो जाएगा और नेक्स्ट प्रोसीजर आ जाएगा। तो नेक्स्ट प्रोसीजर के अंदर जो जितने भी लैंग्वेज है उसी के हिसाब से आपको यहाँ पे भरना पड़ेगा, डिस्क्रिप्शन वगैरह भरना पड़ेगा। ये एक ऑप्शनल चीज़ है, अगर आप ये भरना चाहते हो तो भर सकते हो, वरना आप छोड़ सकते हो। देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी सारे लैंग्वेज अवेलेबल है। अलग अलग लैंग्वेज में अगर आप अपना एप्लीकेशन का डिस्क्रिप्शन वगैरह भरते हो तो लोकल में आपका एप्लीकेशन रैंक करेगा और उसमें अच्छा खासा डाउनलोड आता है। जैसे कि यहाँ पे Hindi हमने सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जनरेट के ऊपर जैसे हमने क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली जो हमने इंग्लिश में टाइप किया था उसी के हिसाब से यहाँ पे application title, short description, long description सारे कुछ Hindi में हो जाएगा। और उसके लिए Hindi का स्क्रीनशॉट अगर आप अपलोड करना चाहते हो तो आप यहाँ से अपलोड कर सकते हो। लोकल लैंग्वेज में अगर आप अपना स्क्रीनशॉट नहीं बनाए तो भी कोई भी दिक्कत नहीं, आप वही स्क्रीनशॉट को भी अपलोड कर सकते हो जो आप पहले अपलोड किया था, ठीक है। लोकल लैंग्वेज के लिए अगर आप स्क्रीनशॉट नहीं डालोगे तो भी चल जाएगा, ठीक है। सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब हमारा Hindi लैंग्वेज सेटअप हो गया। Hindi लैंग्वेज जिस जिस लोकेशन पर चल रहा है उसी जगह पर हमारा एप्लीकेशन रैंक करेगा, शो करेगा, ठीक है। Hindi के बाद अगर आप दूसरे लैंग्वेज अगर ऐड करना चाहते हो तो गाइज फिल नाउ के ऊपर क्लिक क्लिक कर सकते हो, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। तो फिल नाउ के ऊपर क्लिक करके हमने दूसरा लैंग्वेज के लिए भी चलिए बना लेते हैं। जैसे नेक्स्ट लैंग्वेज मराठी है, जनरेट फॉर मराठी के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका जो इंग्लिश का डिस्क्रिप्शन मराठी में मराठी में यहाँ पे आ जाएगा। प्रीवियस प्रोसीजर को फॉलो करके आप अपना लोकल लैंग्वेज के लिए स्क्रीनशॉट भी अपलोड कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे गुजराती है। एक बात आप ध्यान में रखना, जो जो लैंग्वेज आप इंडिविजुअल यहाँ पे ऐड करोगे वो लैंग्वेज जिस जगह पर चल रहा है उस जगह पर आपका एप्लीकेशन शो करेगा और उसमें डाउनलोड आएगा, लोकल लैंग्वेज में चलेगा, ठीक है। तो इसीलिए ज़्यादा लैंग्वेज का यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। अगर आप सारे लैंग्वेज का एक साथ कराने के लिए चाहते हो तो गाइज यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, जनरेट ऑल लैंग्वेज का एक ऑप्शन मिलता है। तो जैसे आप जनरेट ऑल लैंग्वेज के ऊपर क्लिक करोगे तो जितने भी इसमें लैंग्वेज है वो सारे आपको शो करेगा, वो सारे लैंग्वेज को आप यहाँ पे सिलेक्ट करके जनरेट कर सकते हो, ठीक है। तो देख सकते हो हमारा सारे लैंग्वेज के लिए यहाँ पे जनरेट हो गया है। गाइज मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि आप सारे लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लो, क्योंकि ना सारे लैंग्वेज अगर आप सिलेक्ट करते हो तो हर जगह पे आपका एप्लीकेशन शो करेगा। इसमें क्या होता है कि अच्छा खासा डाउनलोड आता है, ठीक है। सारे लोकल लैंग्वेज का सेटअप यहाँ पे कंप्लीट करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट प्रोसीजर में developer information and data safety का सेटअप करना पड़ेगा। तो चलिए गाइस, सबसे पहले सपोर्ट ईमेल जो है तो इसमें हमने एक ईमेल आईडी दे देते हैं। नेक्स्ट सपोर्ट कॉन्टैक्ट नंबर, आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे दे सकते हैं। मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करने के बाद वेबसाइट यूआरएल आपको देना पड़ेगा। अगर आपके पास वेबसाइट अवेलेबल नहीं है तो आप ब्लॉगर के अंदर अकाउंट बना के उसमें free में एक वेबसाइट बना सकते हो। तो हमारे पास एक वेबसाइट है, तो चलिए हमारा जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें भर लेते हैं। तो Online tech support का हमारा ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसी का यूआरएल यहाँ से उठा लेते हैं और यहाँ पे डाल देते हैं, ठीक है। तो गाइज प्राइवेसी पॉलिसी का यूआरएल चाहिए सबके लिए मैंडेटरी हो गया है, तो प्राइवेसी पॉलिसी भी आपको बना लेना होगा। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी video भी बनाया है, फिर भी मैं बता देता हूँ। ऐप प्राइवेसी पॉलिसी जनरेटर जैसे आप गूगल में सर्च करोगे तो ये वाला वेबसाइट के अंदर आप आ जाएंगे। तो यहाँ पे आने के बाद स्टार्ट के ऊपर क्लिक करना होगा। नेक्स्ट एप्लीकेशन का डिटेल्स यहाँ पे भरना पड़ेगा। जैसे कि चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले एप्लीकेशन का नेम, नाम यहाँ पे एंटर करने के बाद कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, आप वही वाला जीमेल आईडी यहाँ पे भी भर सकते हैं। नेक्स्ट पॉलिसी इफेक्टिव डेट यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाता है, तो आप उसे ऐसे ही रहने दीजिए। नेक्स्ट पर्सनली इंफॉर्मेशन अगर आप कोई कलेक्ट करते हो तो आप यहाँ पे भर सकते हो। तो हमने कलेक्ट नहीं करते हैं तो यहाँ पे नॉट कलेक्टेड लिख के यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। नेक्स्ट आपका एप्लीकेशन free या फिर ओपन सोर्स है, तो हमने यहाँ पे free के ऊपर सिलेक्ट करके नेक्स्ट कर देंगे। अब ऑपरेटिंग सिस्टम सिलेक्ट करना होगा। हमारा एप्लीकेशन एंड्रॉयड है तो एंड्रॉयड के ऊपर सिलेक्ट करके यहाँ पे नेक्स्ट कर लेता हूँ। उसके बाद ओनर टाइप के अंदर अगर आपका इंडिविजुअल अकाउंट है तो इंडिविजुअल सिलेक्ट कर सकते हो, अगर कोई कंपनी है तो कंपनी का नाम यहाँ पे लिख सकते हो। तो इंडिविजुअल हमने यहाँ पे सिलेक्ट करके हमारा डेवलपर नेम लिख देते हैं, जैसे कि Online tech support में यहाँ पे लिख देता हूँ और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद अगर अपना एप्लीकेशन में थर्ड पार्टी सर्विस कोई यूज कर रखा है तो उसमें आपको टिक मार्क लगाना पड़ेगा। जैसे कि ऐड हो गया, पुश नोटिफिकेशन हो गया, अगर ये सब भर रखा है तो आपको उसके पीछे टिक मार्क लगा देना होगा, ठीक है। अब हमें नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। अब हमारा प्राइवेसी पॉलिसी जनरेट हो गया है। प्राइवेसी पॉलिसी के ऊपर हम जैसे क्लिक करेंगे तो इसका जो टेक्स्ट है सारे यहाँ पे आ जाएगा। तो गाइज हमें सारे के सारे यहाँ से कॉपी कर लेंगे। लास्ट में जीमेल आईडी तक आपको कॉपी कर लेना होगा। तो गाइज यहाँ से हमने कॉपी कर लेते हैं और ब्लॉगर के अंदर चलेंगे। अगर अकाउंट नहीं है तो आप free में बना लीजिए। पेज या फिर पोस्ट के ऊपर क्लिक कर लो।
यहाँ पे अपना सारे टेस्ट को पेस्ट कर दो। नेक्स्ट जो प्राइवेसी पॉलिसी अब बनाया है उसी एप्लीकेशन का नाम यहाँ पे लिख दो, उसके सामने प्राइवेसी पॉलिसी टाइप कर लो। अब पब्लिश के ऊपर क्लिक करके कंफर्म कर लेते हैं और हमारा ये जो प्राइवेसी पॉलिसी बन के रेडी हो चुका है। तो इसका यूआरएल चाहिए तो शेयर बटन के ऊपर क्लिक करना होगा और यहाँ पे कॉपी लिंक के ऊपर क्लिक करके इसका यूआरएल को हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे। और यहाँ पे इंडस ऐप स्टोर के अंदर प्राइवेसी पॉलिसी का यूआरएल जगह पर पेस्ट कर देंगे। अगर आपका प्राइवेसी पॉलिसी नहीं है तो आप यहाँ पे I do not have a privacy policy तो इसी ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर सकते हो। अगर आप ये सिलेक्ट करते हो तो आपको बताना पड़ेगा क्यों नहीं है आपके पास प्राइवेसी पॉलिसी। तो गाइज हमारे पास प्राइवेसी पॉलिसी है ऑलरेडी, तो हम यहाँ से हमारा प्राइवेसी पॉलिसी को फिर से दे देते हैं, ठीक है। उसके बाद डाटा सेफ्टी का प्रोसीजर स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि गूगल प्ले कंसोल में आप देखे होंगे उसमें इमेज वीडियो के लिए भी आपको सिलेक्ट करना होता है और क्या-क्या कंटेंट आपका एप्लीकेशन में है वो सारे आपको यहाँ पे बताना पड़ता है, ठीक है। ये सिक्योरिटी प्राइवेसी के लिए आपको भरना पड़ता है। तो गाइज हमारे ये ट्रांसलेट एप्लीकेशन के लिए इनमें से कोई भी पर्सनल डाटा वगैरह हम कलेक्ट नहीं करते हैं और कोई इमेज वीडियो वगैरह शेयर भी नहीं करते हैं। अगर आप आपका एप्लीकेशन के अंदर इनमें से कोई भी कंटेंट दे रखा है तो उसके सामने आपको टिक मार्क जरूर लगाना होगा, ठीक है। गाइज अगर आप गूगल प्ले कंसोल का डाटा सेफ्टी फॉर्म भर रखा है तो आपको आसान हो जाएगा इसमें भी भरने के लिए, वरना आप देख देख लीजिए मैं कैसे मैं भर रहा हूँ। यहाँ पे आप इन्फो एंड परफॉर्मेंस के ऊपर क्लिक करके क्रैश लोगो को हम यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं। नेक्स्ट लोकेशन के अंदर जाएंगे, यहाँ पे प्रिसाइज लोकेशन को हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और इनमें से दूसरा जो कैलेंडर वगैरह है ये सारे को स्किप करेंगे और नेक्स्ट लास्ट में जो है डिवाइस एंड अदर आईडी ये सिलेक्ट करके यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। डाटा सेफ्टी कंप्लीट हो जाने के बाद हमारा बंडल अपलोड करने का प्रोसीजर स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे आप अपना application APK file Android app bundle जो आपके पास होगा वो यहाँ पे आप अपलोड कर सकते हैं। तो गाइज हमने नाइट्रॉन के अंदर एक एप्लीकेशन बनाया है, ये जो ट्रांसलेटर एप्लीकेशन। तो गाइज अभी हमने बिल्ड के ऊपर क्लिक करके एपीके फाइल बना लेते हैं, क्योंकि ना एपीके फाइल भी वहाँ पे भी अपलोड हो जाता है। तो एपीके फाइल हमने अपलोड करने वाले हैं। तो यहाँ पे बिल्ड होने के लिए थोड़ा सा टाइम लगता है, तो वेट करना होगा। तो गाइज एपीके फाइल भरने के बाद डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पे इंडस ऐप स्टोर के अंदर आएंगे और यहाँ पे सिलेक्ट करके जो एपीके फाइल को अपलोड कर लेंगे। तो गाइज यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा, आपका एप्लीकेशन का साइज़ जो भी होगा उसी के हिसाब से आपको थोड़ा टाइम लगेगा, तो आपको वेट करना पड़ेगा यहाँ पे हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होने तक, ठीक है।
अभी आप देख सकते हो हमारा एंड्रॉयड जो एप्लीकेशन यहाँ पे अपलोड हो चुका है गाइज सक्सेसफुली। इसके अलावा अगर आपके पास कोई एरर आता है या फिर कोई प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट ऑप्शन कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको ज़रूर सपोर्ट करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबमिट के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। आप अपलोडेड सक्सेसफुली यहाँ पे मैसेज आ गया। तो हमारा एप्लीकेशन यहाँ पे रिव्यू के लिए चला गया है इंडस ऐप स्टोर टीम के पास। जैसे ही सब कुछ सही मिल जाएगा तो हमारा एप्लीकेशन को यहाँ पे लाइव कर दिया जाएगा, ठीक है। और जो जो लैंग्वेज के साथ अपना एप्लीकेशन को आप अपलोड कर रखा है, सेटअप कर रखा है, उस लैंग्वेज का लोकेशन में आपका एप्लीकेशन शो करेगा और रैंक करेगा। इसमें क्या होता है कि आपका एप्लीकेशन में अच्छा खासा डाउनलोड आता है। तो गाइज आई होप आपको प्रॉपरली समझ में आ गया होगा आप किस तरीके से इंडस ऐप स्टोर के अंदर अपना एप्लीकेशन को अपलोड कर सकते हो। तो गाइज हमेशा की तरह वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करो। अगर कोई प्रॉब्लम होता है तो गाइज हमको आप कांटेक्ट कर सकते हो और कमेंट ऑप्शन कमेंट भी कर दीजिए, मैं आपको ज़रूर सपोर्ट करूँगा, ठीक है। So finally thanks for watching.